चप्रा में बेज़ेपी और आरज़ेडी के कारकरतों के बीच कोई गोलिबारी में यूवक की मौत के बाद से हाला तनाफून बने हुए हैं मौकेबर मौझूद पुलिस से आकरोशीतों के जड़क हो गई है जहां लोगों ने सड़क पश्चक के साथ अगज़नी की और कई गाड़ियों को लिशान बनाया है मौकेबर मौझूद पुलिस को भी लोगों ने गुस्य का सामना करना पड़ा भिकारी ठाको चौक या असपास काफी तोड़ वोड़ और हंगामा भी किया गया पुला इलागा पुलिस थामने में तब्दीद कर दिया इस गर्टा के बाद मृतक किश्चाफ के साथ इस थामने लोग भिकारी ठाको चौक पहुचे और वहां पर जम कर हंगामा किया इस दोरान पुलिस वारों से भिस थाने लोगों की जड़क होई सारण एस पी ग्वारग मगला ने कहा कि आज जड़ी और विजुबे की कारकरताओं की बीच कैंडिडेट के उपस्तिती में विबाद हुआ था उजी की प्रतिक्रिया में आठ कुछ व्यक्तिव के द्वारा लोगों को गोली मारी गई है तीन लोगों को गोली लगी है जिसमें एक की मौट हो गई है एक घालबक्षी को पठना रेफर किया गया है एक अन्य के सिथी खत्रे से बाहर है पुलिस दूश्यों की पैचान कर उनको ग्रफ्तार करेगी जो लोग भीड और भड़कान की कोशिश कर रही है उनका खलाफ कारवाही के जाएगे शांते परबस्ता बनाए वपने के लिए इंटरनेट को बैन किया जाएगा आज एड़ी और बेज़ेपे कितार करता हुए बीच कैंड़ेट को पस्तिती में वबाद में गटना हुए सर एक करिकर्टा को गोली मारी जही है क्या कहीं किस तरह से यह कर रहे है जाएं पर इस परकार करतना हुना नहीं चाहिए एक समाज ये उचित नहीं है और पूलिस पर साथन तदपर है पुलिस के इसमें वितलता है करी नहीं है कि अभी अभी तुरंत इस दिशाय पर कुछ बोल देना हम समस्क्राव को चित परते रहे हैं इस देखा जा रहा है इसमें तो कोई चंका है नहीं अभी तो कि आज चंक वारल हो रहा है उसको भी आपको रही है यह हो रही है अभी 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 तो यहां लाकी दन का चला जब हम लोग आए तो उसका वोडिका वाज अचानक हुआ तो हम लोग भाग है जो आने वाला भी यह उन्ता वी जाहिए उसके बोली चाहिए उसके बोली चाहिए उसके बोली चाहिए उसके आपको भाग है और जो अभाग है आपको यह व्यूंड ने कहीं हो लोग कर दो इसके बोली लोगाप्ण कि व्यूंड भी प्रेंटा़ ने बात्ताव मेंड़ा शेजिल अभी अधुद लोपके बोली चला दनदा था में शहत की शहत भी आई है देखें को बाद कोई के गोली लगा है तो नो जानते हैं तो किसी में शहतली है मुझ्यों भाल मुझ्यों पुरूर तो आपर भाल दो कि पुरूस हों कि अपया को थो कि श्वा जुखा हो नस्थ अपर भाल सुंत कि सिका है थोक्तर के लिए आले मालों मालूना कि यहां पर तलेक विवाद हुआ था दो पार्टी जो है राज पीच के बीच में विवाद हुआ तो उसी की प्रसुषिया में आज कुछ वेश्ट्यों के द्वारा उस लोगों को गोली हुआ हुआ है को गोली लगी है जिसमें से एक इसकी होई है तो इस अन्यरक्ती को पत्ना रखर किया गया है एह उन्यरक्ती सेफ है इसमें पुलिस दो भी यहां पर गटना कारिद की है इसने का प्यास कर दीए ताथ में जो लोग कहां इसको इंसाइद कि इन गटना को उस्माद्यों आपको यहां पर शांती रउस्था बनाए के लिए पिलिश के लवारा प्राशन के द्वारा इंटरेट टुपाहण भी किया जाएगा के लिए और लगातार हमारा हप्जना पर लाच्छना के लिए लोकसवाद छेते पर रोनिया चैजान ने गंभी अरफ लगाया कि भाजपा हार की डर से गुंडागर्दी उतर गई है और गोली बारी की घटना की है जिसमें एक आपनी के मौत भी हो गई है दो आपनी गंभी उसे घाइल भी है मेरी बात सबसे बड़ी बात है हाजपा और गुंडा के बात जाती है तो कहीं दूर दूर तक उसमें संब्द नहीं है गुंडागर्दी और लाठी चलावन तेल पिलावन और जंगल लाज वहीं से आता है हाजपा का सुसासन से संब्द है हाजपा के अंदर एक चरित्तर संस्कृति के सांथ राजनित करने का उनके अंदर वह ताकत हुए और उनका सीधे रास्ता भी है मार्ग दस्तक भी है इसलिए हमें लगता है उनका आरोप बेबुनियाद है और मैं अगर उसको उल्टा करूँ तो वहार को जोसे ही सारी बातें वह कर रही है तो कि वहां का जो चुनाव हो गया है कली चुनाव हुआ है जो च्छन कर क्या रहा है वहां भी भाइदपा भाड़ी मौबस से वहां भी की देगा अच्छा महौल देकर लग रहा है कि चार सु पार जाएगा ने महौल तो